प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को मेरा नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. पिछले दिनों हमने एक आयत पर मनन किया था जिसमें यीशु मसीह एक धर्मगुरु से बात करते हैं और पवित्र शास्त्र का हवाला देकर कहते हैं, तू प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन से और अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धि से और अपनी सारी शक्ति से प्रेम रखना। संत मार्कुस की इंजील अध्याय 12 आयत 30। उसके बाद एक दिन हमने यह भी सीखा कि जब हम परमेश्वर के प्रेम से भरपूर होते हैं तो पाप से परे रहते हैं। मेरे एक मित्र हैं, बहुत ही सज्जन और नेक इंसान हैं। इस महामारी के कारण लॉकडाउन में उन्हें नौकरी करने में दिक्कत हो रही थी। दिक्कत कुछ ऐसी थी, उन्होंने अपने साथ काम करने वालों को निर्देश दे रखा था कि जो काम सौंपा जाए उसे ख़त्म करो और घर चले जाओ। वो खुद भी ऐसा ही कर रहे थे। सरकारी महकमे में ऊंचे ओहदे पर होने के कारण कोई उनसे सवाल जवाब नहीं कर रहा है, पर उनकी अंतरात्मा उनसे सवाल कर रही है। उन्होंने मुझसे कहा, मैं अपना काम तो ईमानदारी से कर रहा हूं, मगर दफ्तर में कम वक्त बिता रहा हूं। यानी सरकार ने जो टाइम दफ्तर के लिए रखा है उससे कम टाइम मैं दफ्तर में बिता रहा हूं। क्या ये ठीक है? मैंने उन्हें समझाया, साहब आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। पहली बात तो यह है कि जब आप अपने लोगों को काम देते हैं तो वो उस काम को ईमानदारी से और अच्छे तरीके से करते हैं और कर भी रहे हैं। दूसरी बात, आपके लोग जब जल्दी काम ख़त्म करके सड़क पर होते हैं तब बाकी डिपार्टमेंट के लोग दफ्तर में होते हैं। आप सड़क पर ट्रैफिक कम कर रहे हैं। तीसरी बात, आपके लोग अगर कम समय एक दूसरे के साथ बिता रहे हैं तो संक्रमण का खतरा कम कर रहे हैं। चौथी बात, आपके लोग बाहर राशन, सब्जी, भाजी लेने के लिए जब दुकान जाएंगे, बाजार जाएंगे, तब वहाँ भीड़ भी कम होगी क्योंकि वो लोग दफ्तर छूटने के टाइम से पहले बाजार में होंगे। साहब को बहुत आश्वासन हुआ मेरी बात को सुनकर, फिर भी थोड़ा सा अपराध बोध था टाइम को लेकर। अब ध्यान से सुने, इन्हीं सज्जन ने पिछले दिनों फोन पर मुझसे कहा, बड़े विचलित से थे वो, सजी भाई बेटा केमिस्ट्री में फेल हो गया है, सप्लीमेंट्री एग्जाम तो ऑनलाइन हो रहा है, कैसे भी पार लगाना है, कुछ तरीका बताओ ना।
मेरा दिल बैठ गया। जो इंसान अपने दफ्तर के थोड़े से वक्त के बारे में अपराध बोध से ग्रसित था, अपने बेटे के एक साल लॉस की बात आई तो नकल करवाने को तैयार थे। मुझे वो आयत याद आ गई, अपने सारे मन से और अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धि से। हम प्रेम तो रखते हैं, पर मन का एक कोना छोड़ देते हैं। अपने नैतिक मूल्यों को ताक पर रख देते हैं जब बात आती है अपने प्रियजन की या किसी ऐसे वस्तु की जो हमारे दिल के करीब हो। जब बात आती है अपने मूल्यों के लिए कुछ बलिदान करने की, हम परमेश्वर के प्रेम को, अपने नैतिक मूल्यों को भूल जाते हैं। अगर हम एक अच्छा जीवन जीना चाहते हैं, एक सच्चा जीवन, एक मसीही जीवन जीना चाहते हैं, तो मन का हर कोना मसीह के प्रेम से भरा हो, उससे कुछ भी छुपा न हो। कई लोग परमेश्वर के प्रेम को, नैतिक मूल्यों को कुछ बातों के लिए रखते हैं, जिंदगी के सब क्षेत्रों के लिए नहीं। खुदा हमसे कुछ अलग ही चाहता है। वो हमसे चाहता है कि हम हर जगह सच्चे रहें, हम हर जगह अच्छे रहें, हर जगह हम उसके प्रेम को प्रदर्शित करते रहें। आमीन।